Janbol News प्रस्तुत करता है द कैंपस गूंज।
नमस्कार, मैं Janbol News के लिए सऊद आलम। पटना विश्वविद्यालय छात्र संघ का चुनाव सात दिसंबर को होना है। इसी बीच अभी हम मौजूद हैं पटना विश्वविद्यालय के अंतर्गत आने वाले पटना कॉलेज में, जहां हमारे साथ छात्र संघ चुनाव में उम्मीदवार हैं अध्यक्ष के रूप में, वो हमारे साथ मौजूद हैं, जिनसे हम जानेंगे कि ये आज जो आगामी चुनाव है वो किन मुद्दों को लेकर के ये लोग चुनाव लड़ेंगे। हमारे साथ तीन उम्मीदवार मौजूद हैं अभी। अ, सर आप?
मेरा नाम आयुष है और मैं दरभंगा उसका छात्र हूँ और एमए कर रहे हैं। मेरा सब्जेक्ट है department of women study.
Ma'am आप?
मेरा नाम वारुणी पूर्वा है, दरभंगा हाउस से इतिहास विभाग से हूँ, दिशा छात्र संगठन से।
आप सर कौन से ये से हैं?
सबसे पहले आपके माध्यम से तमाम भाइयों बहनों छात्र छात्राओं पटना यूनिवर्सिटी के तमाम कर्मचारियों का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। मेरा नाम अमित रंजन है, मैं MSc mathematics Patna science college का स्टूडेंट हूँ, फर्स्ट सेमेस्टर, एंड इस बार मैं प्रेसिडेंट के लिए नामांकन किया है मैंने।
इंडिपेंडेंट आप ल, आप लड़ रहे हैं। आयुष, आप सी आर जे डी से हैं।
Ji, C R J D से।
अ, सबसे पहले बात करते हैं कि आप लोग जो चुनाव लड़ रहे हैं वो किन मुद्दों को लेकर के चुनाव लड़ रहे हैं।
सबसे पहला हमारा एक ही मुद्दा है कि यहाँ पे जो स्टूडेंट पढ़ने आते हैं उनके उसके बाद क्या करें। तो सबसे पहला मुद्दा है मेरा प्लेसमेंट को लेकर के। जी,
प्लेसमेंट को लेकर के कौन कौन सी, अ, क्या आपका प्लान है, क्या एजेंडा?
प्लान जितने हमारे सीनियर्स हैं यहाँ पे, जितने हमारे एलुमनाई रहे हैं, आज तक किसी संगठन ने या किसी छात्र ने यहाँ से उनसे ये नहीं हेल्प मांगा कि भैया आप मेरी मदद करिए, हम लोगों ने कोर्स कर लिया लेकिन हमारा प्लेसमेंट नहीं हो रहा है। तो इस बार हम लोग सारे उनके साथ बैठ के हम लोगों ने एक टीम बनाया है जिसको आगामी जो सेशन ख़त्म होएगा उस समय हम लोग एक जॉब फेयर का काम इनॉग्रेशन कराने वाले हैं, जिसमें कि सारे स्टूडेंट्स को वहाँ से रिक्रूट किया जाए। जितने भी हमारे छात्र हैं जो लायक हैं प्लेसमेंट के, उन सब स्टूडेंट्स का प्लेसमेंट कराएंगे हम लोग।
तो क्या ये सर अस्थायी समाधान है या केवल इसी सेशन के लिए है?
नहीं, ये इसके बाद कंटिन्यू रहेगा कि मैं चाहता हूँ कि एक बार जो इनिशिएटिव ले लिया जाए उसको सालों साल किया जाए, क्योंकि जॉब फेयर हर साल होना है, कंपनी को भी ज़रूरत है, मैन पावर की ज़रूरत है, स्टूडेंट्स को जॉब की ज़रूरत है, तो ये हर साल चलते रहेगा।
आयुष का सबसे बड़ा मुद्दा है प्लेसमेंट को लेकर के। आपके अगर मुद्दे की बात करें तो आपके मुद्दे कौन से हैं?
बिल्कुल, सबसे पहले मेरा मूलभूत सुविधाओं पर आधारित मुद्दा होने वाला है। जितनी भी हमारी बहनें, भाई बहन, जितने भी लोग पढ़ते हैं उनको जो मूलभूत सुविधाओं की कमी लगती है, शौचालय साफ नहीं है, पानी पीने के लिए शुद्ध नहीं है, लाइब्रेरी में बुक्स अपडेटेड नहीं है, बुक्स भी है तो नाइन्टीज़ की बुक्स है, लेबोरेटरी में स्लाइड्स माइक्रोस्कोप नहीं है। इन तमाम मूलभूत सुविधाओं पर काम करने वाले हैं। फिर उसके बाद हम प्लेसमेंट पे काम करेंगे, प्लेसमेंट सेल का गठन होगा और डेफिनेटली I sure हम आपको वादा देते हैं और तमाम छात्र छात्राओं को मैं बताना चाहता हूं कि प्लेसमेंट भी होगा और प्लेसमेंट सेल का गठन भी होगा।
क्या आपको लगता है कि आप जो वादे कर रहे हैं इस पे एकदम खड़े उतर पाएंगे?
एग्जैक्टली, इसमें कहीं से सोचना नहीं है, और जब हम बोल देते हैं वो कर देते हैं।
क्योंकि होता क्या है विश्वविद्यालय में कि दिसंबर के बाद तो लगभग क्लास खत्म हो जाते हैं, तो आप कर क्या पाइएगा?
बिल्कुल कर पाएंगे, वीसी से बात करेंगे, वीसी नहीं गठन करेंगे, फिर राज्यपाल से बात करेंगे, यूजीसी से बात करेंगे, ऐसे जो भी करना पड़े, मुझे प्राइवेट कंपनी से बात करना पड़े मैं करूंगा।
उसके लिए प्लेसमेंट के लिए मुझे जो भी कदम, रोड पे भी उतरना पड़े रोड पे भी उतर सकते हैं, लेकिन प्लेसमेंट दिलवा के रहेंगे।
सोच लीजिए सर, ये कैमरे के सामने आप कह रहे हैं।
बिल्कुल, हम कैमरे के सामने ही बोल रहे हैं, I am sure.
अगर आपके मुद्दे की बात करें मैम, तो आप किन मुद्दों पर चुनाव लड़ रही हैं?
देखिए, यूनिवर्सिटी ख़ास तौर पे पटना यूनिवर्सिटी में मुद्दे तो अनगिनत हैं, लेकिन यहाँ पिछले दो बार की जो घटना भी हुई थी, सबसे प्रमुख मुद्दा हमें जो लगता है कैंपस सुरक्षा का मुद्दा है। और सीधे तौर पे हम लोग देख रहे हैं खुद इसी पटना कॉलेज में लड़कियों का जो इस बार एडमिशन हुआ सबसे मतलब कम हुआ, पिछली बार से लगातार कम होता जा रहा है। सीधे तौर पे हम देख रहे हैं किस तरह की गुंडागर्दी और ये सारी चीज़ें होती हैं। इसमें एक प्रमुख मुद्दा है हम लोग का एक एंटी सेक्सुअल हरासमेंट सेल गठित करने का, और इसके साथ ही यूनिवर्सिटी से ये मांग की जाएगी कि एक हेल्पलाइन नंबर चालू हो इसका, ताकि कैंपसेज में पहले से ही जेंडर सेंसिटाइजेशन सेल है मौजूद, लेकिन किसी भी विद्यार्थी को, किसी भी छात्रा को इसके बारे में कुछ पता नहीं है कि कोई जेंडर सेंसिटाइजेशन सेल है। तो पहले तो छात्राओं को इससे अवगत कराया जाए और हेल्पलाइन नंबर चालू किया जाए, ये एक मुख्य मुद्दा है। दूसरा, हम बात कर रहे हैं जैसे मुद्दे बहुत सारे संघर्ष के मुद्दे हो सकते हैं, छात्र संघ को कितने अधिकार क्षेत्र में क्या मुद्दे आते हैं। जैसे कोई बोल देगा कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनवा देंगे, ये सीधे तौर पे बेवकूफ़ बनाने वाली बात हो गई, क्योंकि छात्र संघ के अधिकारों में वो चीज़ आती नहीं है। आप उन चीज़ों के लिए संघर्ष कर सकते हैं, जैसे ये चीज़ हमारे अधिकार क्षेत्र में आती है, या आज हम लोग बात कर रहे हैं कि पिछले दो बार की जो यूनियन थी उन्होंने क्या काम किया है किसी को कुछ पता नहीं है। सीधे तौर पे हम बात कर रहे हैं कि स्टूडेंट यूनियन का जो फंड है उसको पब्लिक किया जाए, ओपन किया जाए। एडमिशन के टाइम सारे लोग जो एडमिशन से एक हिस्सा सौ रुपया स्टूडेंट्स का यूनियन फंड में जाता है, वो कहाँ इस्तेमाल हो रहा है। हम अगर आएंगे तो पहली चीज़ होगी कुछ भी इंफ्रास्ट्रक्चरल कोई भी ढांचागत सुविधा बनने को, तैयार करने को जो भी पैसा लगेगा वो तभी पता चलेगा जब आप फंड को ओपन करें कि किस मद में क्या पैसा कहाँ लग रहा है।
सबसे बड़ी बात कि मैम आपने कहा कि मैं जीएसएल के बारे में छात्राओं को अवगत कराऊंगी, तो आप चुनाव से पहले भी करा सकती हैं, ये ज़रूरी है कि चुनाव जीतने के बाद ही आप कराइएगा?
बात मेरे अवगत कराने की नहीं है, है ना, बात है यूनिवर्सिटी को मजबूर करना कि अवगत कराएं, और सिर्फ अवगत कराने की बात नहीं है, एक्टिव नहीं है सेल। आप देख लीजिए किसी भी स्टूडेंट को पता नहीं है, ये तो एक पैमाना हो गया कि सेल कितना एक्टिव है। दूसरा, हम बात कर रहे हैं हेल्पलाइन नंबर की, 24/7 वहाँ पे गार्ड्स अवेलेबल हो, ऐसी किसी भी घटना पे कोई भी स्टूडेंट कभी भी कॉल करे तुरंत एक्शन लिया जाए, और उस सेल को इतना अधिकार क्षेत्र हो, उसमें इतना अधिकार हो कि अगर यूनिवर्सिटी का कोई स्टूडेंट ऐसी किसी घटना को अंजाम देता है उसको रस्टिकेट करने का तक पावर हो उस सेल को। इसकी हम लोग बात कर रहे हैं कि इस सेल को मजबूत किया जाए, एक्टिव किया जाए। अवगत तो हम करा ही रहे हैं, हम लोग क्लासेस में कैंपेन कर रहे हैं, लेकिन जब सेल ही एक्टिव नहीं होगा अवगत कराने से क्या होगा।
तो आप सेल को एक्टिव कराइएगा। दूसरी बात है कि आप लोग इतने दिनों से प्रचार में लगे हुए हैं, प्रचार की अगर बात करें तो अब तक आप लोगों ने कितने विद्यार्थियों को आ, को अपने तरफ मोहित किया है?
देखिए, हम लोग जो अपना कैंपेनिंग कर रहे हैं वो लास्ट सात दिनों से कर रहे हैं, सात आठ दिनों से। तो मुझे लगता है कि हम लोगों ने कम से कम चार पाँच हज़ार विद्यार्थियों से कनेक्ट हुए हैं हम लोग, जो कि जिसमें पटना वुमेंस कॉलेज, मगध महिला college, BN college, Darbhanga house, Patna college, science college, law college, वाणिज्य महाविद्यालय, art and craft training college, हर जगह के छात्रों को हमने टच किया है। हर लोग हमसे जुड़ रहे हैं और सबका रिस्पॉन्स अच्छा आ रहा है, क्योंकि हमारा जो है कि एक कंप्लेंट पोर्टल का बात जिसमें हर स्टूडेंट की एक समस्या होती है, तो उस कंप्लेंट पोर्टल पे हम लोग अपनी बात रखेंगे, क्योंकि हर स्टूडेंट अपनी बात तक, अपनी बात को वीसी सर तक नहीं पहुंचा सकता है। जैसे मैं ही जब यहाँ नया नया स्टूडेंट हूँ, मैं यहाँ फर्स्ट सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ, जब मैं आया पहली बार तो हमारे दरभंगा हाउस में उस समय मेल वॉशरूम वर्किंग नहीं था। तो उसके लिए हमने बोला कि हम लोग कुछ कहाँ जाना पड़ेगा, कैसे करेंगे, अब स्टूडेंट है हम लोग, हम लोग नेचुरल कॉल है, कभी भी आ सकता है। और जो वॉशरूम्स हैं जो हमारे फीमेल स्टूडेंट्स के लिए, वो बहुत ज़्यादा ही अनहाइजेनिक है, बहुत ज़्यादा ही स्मेल करता है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं। और अब फिर क्लास के देखिए तो क्लास में बेंच टूटा रहता है, क्लास में कभी कोई टीचर, कभी कभी ऐसा होता है कि चार सब्जेक्ट इसमें दो आते ही नहीं। फिर होता है कि अब हमारा कभी वो पियोन नहीं है, कभी कोई लाइब्रेरी नहीं है, लाइब्रेरी में बुक्स नहीं है, लाइब्रेटरीज में इक्विपमेंट्स नहीं है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हर एक चीज़ का कंप्लेंट पोर्टल पे आप रेज कर सकते हैं, सो that कि वो चीज़, वो मुद्दा, वो स्टूडेंट यूनियन के पास और डायरेक्ट वीसी सर जो भी एडमिनिस्ट्रेशन से जुड़े लोग हैं उनके तक जा सके। उसके बाद करते हैं हम एजुकेशन, तो हमारी यहाँ पे पढ़ाई सिस्टम बहुत अच्छी है, लेकिन क्या हम प्लेसमेंट दिलाने में सक्षम हैं? नहीं। उसका कारण ये भी है कि हम कोई भी एजुकेशनल एक्सपोजर का ट्रिप नहीं कराते हैं, कोई ऐसा एक्सपोजर कार्यक्रम नहीं कराते हैं, ना ही हम बच्चों को इंटर्नशिप की सुविधा देते हैं। तो ये तीन तीन चीज़ अगर हम अपने स्टूडेंट्स को प्रोवाइड कराएं, जो इनिशिएटिव लेंगे हम लोग, जो छात्र राजद संगठन लेगा, उसके बाद हम लोग प्लेसमेंट कराने में सदैव एकदम तत्पर रहेंगे और हम सभी बच्चों का प्लेसमेंट कराएंगे, ये मेरा वादा है। क्योंकि अगर जैसे ही हम personality development class, educational exposure, internship कराते हैं तो ऐसा कोई बच्चा नहीं है जो यहाँ पे सक्षम नहीं है। सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे सक्षम हैं, बस उनको दिशा चाहिए, डायरेक्शन चाहिए, तो उसके लिए हम लोग खड़े हैं। Thank.
Amit Ranjan की अगर बात करें तो अब तक के कैंपेनिंग में कितने छात्रों को आपने लुभा लिया है?
देखिए, अनएक्सपेक्टेड है, मिनिमम टेन थाउजेंड प्लस को मैंने डायरेक्ट मैंने फेस टू फेस बात किया है, सभी से मिला है। मैंने अपना कैंपेनिंग स्टार्ट किया था पटना साइंस कॉलेज से, जो कि मेरा घर है। पटना साइंस कॉलेज से स्टार्ट किया, फिर स्टार्ट करते करते Patna college, Darbhanga house, women's college, Magadh Mahila college, art and craft training college, law college, BN college, तमाम कॉलेजों के छात्रों से मैंने डायरेक्ट इंटरेक्ट किया है, सारे क्लासरूम में जा कर के मिला है, वन टू वन सबसे बातें की है और उन लोगों का सबका पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। इस बार छात्र पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठ करके एक ऐसे छात्र को चुनने वाले हैं जो उनके बीच से हो, जो उनके लिए काम करे। वो समझ चुके हैं कि पार्टी पॉलिटिक्स का झंडा ढोने से और पार्टी का जयकारा लगाने से आज तक किसी छात्र का भला नहीं हुआ है। और बिल्कुल इस बार छात्रों का जिस तरह से प्यार और समर्थन मिल रहा है, बिल्कुल पॉजिटिव ही रिस्पॉन्स होगा।
मैम, दिशा छात्र संगठन का क्या रिस्पॉन्स है छात्रों का?
देखिए, पहली चीज़ तो <laughs> लुभाने की, जैसा आपने शब्द इस्तेमाल किया, पहली चीज़ है हम लोग साल भर ही छात्रों के बीच रहते हैं, तो अलग से इलेक्शन एक ज़रिया बन जाता है थोड़ा सघन तरीके से छात्रों तक अपनी बात पहुंचाने का कि दिशा असल में क्या है और क्यों इससे जुड़ा जाना चाहिए। तो बात की जाए तो लुभाना जो बाकी पार्टियां करती है वो तो नहीं, लेकिन हाँ अपने विचारों को हम लोग छात्रों के बीच ले जा रहे हैं और बहुत सारे छात्र इलेक्शन कैंपेन के दौरान भी हमसे जुड़े हैं और एक विकल्प के तौर पे हम लोग, मतलब हमें लगता है कि उभरेंगे हम लोग।
दिशा को लगता है कि इस बार इस विश्वविद्यालय में उभरेगा। लगातार छात्रों की तरफ से ये सवाल उठ रहे हैं कि जब छात्र संघ का चुनाव आता है या जब कोई भी चुनाव आता है तो नेता हैं या जो भी उम्मीदवार होते हैं वो वादे तो करते हैं, लेकिन उस पर कितना खड़े उतर पाते हैं। आप लोग कितना खड़े उतर पाएंगे? छात्रों को क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, सबसे पहले जो लोग छात्र संघ का चुनाव लड़ते हैं, मैं निवेदन करता हूं इस बार तो मैं वीसी सर को ये भी दिया हूं क्योंकि फाइनल ईयर या फाइनल सेमेस्टर का स्टूडेंट ना लड़े, कि उनका टेन्योर जो है एक साल आठ महीने का ही तो हमें मिलता है समय, उसमें भी वो लोग दिसंबर में यहाँ पढ़ाई कंप्लीट हो जाती है, फिर अपने अपने पढ़ाई में लोग लग जाते हैं। तो इसलिए पहले तो आप एक ऐसे उम्मीदवार को चुनें जो आपके बीच आने वाले दो तीन साल रहे, सो that कि आपकी कोई भी मुद्दा है उसे कंप्लीट करने में समय लगता है, कोई भी चीज़ आज बने परसों नहीं हो सकता है। तो इसलिए मैं तो खुद एक फर्स्ट सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ, मैं इन चीज़ों से गुजरा और क्लास में बैठा जब ये समस्याएं हुई तो हम लोगों ने इस चीज़ का आवाज़ उठाया। तो इसलिए मेरा सबसे निवेदन है कि ये ज़रूर देखें कि कौन आपके साथ आगे चले, कितने दिनों तक रहने वाला है, उसके बाद ही विचार करें, उसके बाद ही अपना जो बहुमूल्य वोट है वो दे, क्योंकि एक एक वोट से ही कोई Candidate जीतेगा, एक एक वोट से भी लोग हार जाते हैं। तो इसलिए मैं चाहता हूँ सारे स्टूडेंट से ये निवेदन है कि सोच कर वोट दें, कौन आपके बीच रहने वाला है और कौन कब तक रहने वाला है।
आप क्या कहना चाहेंगे सर इस मसले पर?
किस मसले पे सर?
अभी जो हमने कहा कि आखिर आप लोगों को क्यों वोट किया जाए, जो हमेशा नेता आते हैं चुनाव के समय में वादे करते हैं और अपने वादे पे खड़े नहीं उतर पाते हैं, तो आखिर इस बार क्यों वोट किया जाए?
देखिए, सबसे पहले तो छात्र संघ का प्रतिनिधि होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि सारे छात्र मिल करके वाइस चांसलर से या राज्यपाल से या फिर किसी से बात नहीं कर सकते। कोई उसका प्रतिनिधि अगर जाके बात करे तो ज़्यादा बेटर होता है। दूसरी बात, इसमें पॉलिटिकल पार्टी का इन्वॉल्वमेंट होना बेहद ही दुखद बात है, क्योंकि जिस तरह से लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं, बड़े बड़े राजनेता, बड़े बड़े मंत्री इन्वॉल्व हो जाते हैं, तो इससे क्या होता है कि छात्रों पर प्रेशर आ जाता है, इकोनॉमिकली भी और you know mentally भी प्रेशर आ जाता है कि ये नेता है, ये फलाना है, ये मंत्री जी इसमें इन्वॉल्व है। तो मैं समझता हूँ कि इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं होना चाहिए। दूसरी बात कि छात्र मुझे क्यों चुने, ये सबसे अच्छा क्वेश्चन है आपका, क्योंकि मैंने छात्रों के बीच काम किया है और जो इस मैं मेरा एडमिशन का लगभग,
ऐसा तो सारे लोग कहते हैं सर कि मैंने छात्रों के बीच किया काम किया है तभी मैं इलेक्शन लड़ रहा हूँ।
आपका कहना सही है, मेरा एडमिशन का लगभग साढ़े चार महीना हुआ फर्स्ट सेमेस्टर।
फर्स्ट सेमेस्टर का स्टूडेंट हूँ मैं, अभी डेढ़ साल अभी और रहना है इस यूनिवर्सिटी में। मैंने इस दरमियान जितना काम किया है, मैं समझता हूँ अगर चुन के जाऊँगा तो उसका जो काम करने का जो रेशियो होगा, जो पोटेंशियल होगा, वो मेरा टेन टाइम्स बढ़ जाएगा। इसलिए मैं छात्रों से गुजारिश करता हूँ कि एक अच्छे नेतृत्व के लिए, एक अच्छे भविष्य के लिए और पटना विश्वविद्यालय के विकास के लिए एक अच्छे छात्र को चुनिए जो आपके बीच से हो, जो आपके लिए काम करे। और मैं रेगुलर स्टूडेंट हूँ, कभी भी जैसे आप छात्र सोचते हैं कि छात्र आ, मेरे जो प्रतिनिधि है वो जीत गए फिर हमसे मिलने नहीं आए, तो उन लोगों को हम बात आपके माध्यम से इनसिक्योर करना चाहते हैं कि अभी मैं रेगुलर स्टूडेंट हूँ और कभी भी आप मैथमेटिक्स डिपार्टमेंट में आकर के हमसे मिल सकते हैं। आप you can raise the question कि आपने ये क्यों नहीं किया, you have right. आप डायरेक्टली बोल सकते हैं कि अमित भैया, अमित जी, आपने ये काम क्यों नहीं किया। पूरा हम आपके माध्यम से खुली सब सारे छात्रों को बोलते हैं और एक बात का इनसिक्योर करते हैं कि उनको कभी ये फील नहीं होने देंगे कि मेरे साथ कोई नहीं है। जितने भी छात्र नए हो, पुराने हो, फर्स्ट ईयर के हो, नए फ्रेशर्स भी आते हैं, तो उन लोगों को ये लगता है, कभी कभी भय टाइप का लगता है कि यार क्या होगा, हॉस्टल्स में कैसे रहेंगे, बाकी जगह पे कैसा माहौल मिलेगा। उन सभी को हम सिक्योर करना चाहते हैं और आपके माध्यम से उन सभी को बताना चाहते हैं कि जैसे प्रेसिडेंट पे आप लोगों का जिस तरह से प्यार मुझे मिल रहा है, वैसे ही बाकी पोस्ट पे भी उन्हीं को चुनिएगा जो अच्छा इंसान हो, जो आपके बीच का हो, जो आपके साथ खड़ा हो और जो आप लोगों के लिए काम करने वाला हो।
मैम, दिशा कैसे इस बार उभरेगा, क्यों दिशा को वोट किया जाए?
देखिए, सबसे पहली चीज़ है यही बता दें कि दिशा छात्र संगठन कैसे अलग ही है, क्योंकि हम लोग किसी भी चुनावबाज पार्टी से एफिलिएटेड नहीं हैं और हम इसीलिए एक अल्टरनेटिव के तौर पे हम लोग बात कर रहे हैं कि हम लोग उठेंगे, क्योंकि आप देखिए जो पार्टी पॉलिटिक्स संसद के सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट के लेवल पे होती है, इन्हीं पार्टियों के छात्र संगठन, जैसे आप देख लीजिए, जैसे हेफा जो कानून लागू किया गया मोदी गवर्नमेंट द्वारा, इन्हीं पार्टी के छात्र संगठन कैसे अपनी पार्टी का की नीतियों का विरोध करेंगे, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है, या स्टेट गवर्नमेंट में भी हम लोग देख रहे हैं, हम लोगों ने हर किसी का राज देखा है, चाहे वो राजद हो, जदयू हो, बीजेपी हो, कांग्रेस हो, कोई भी हो, तो कैसे इन्हीं के स्टूडेंट विंग अपनी पार्टी के विरोध में जाएंगे। सीधी बात है, हम लोग इसीलिए आज बात कर रहे हैं कि ये लोग छात्र हित के बारे में बात करते हुए भी, कैंपस सुरक्षा के बारे में भी बात करते हुए ये वो चीज़ लागू नहीं कर सकते, क्योंकि आज कैंपस सुरक्षा का सबसे बड़ा इशू जो है इन्हीं के कारण है, क्योंकि इन्हीं लोग को जिनका बड़े बड़े एमपी एमएलए से कनेक्शन होता है, इनको ना पुलिस का डर होता है ना प्रशासन का डर होता है। तो सीधे तौर पे इसीलिए आज हम लोग बात कर रहे हैं कि एक इंडिपेंडेंट स्टूडेंट इनिशिएटिव को खड़ा करने की और उसके साथ आने की ज़रूरत है, क्योंकि वो सिर्फ छात्र हित की बात नहीं करेगा, बल्कि वो इतना केपेबल है, इतना उसके पास क्षमता है कि वो छात्रों के साथ आर पार के संघर्ष में उतर सकता है। और इसमें एक और मतलब मैं बात कर लूँ, जो so called progressive left organisation जो खुद को बोलते हैं, वो खुद भी अवसरवादी गठबंधन करके उन्हीं लोगों के साथ गलबहियाँ करते हैं, तो उन पर भी एक सवाल है कि वो लोग भी कैसे स्टूडेंट हित के बारे में बात करते हुए उनके साथ खड़ा होंगे।
मैम, ये भी अक्सर सवाल उठता है कि जो भी इलेक्शन लड़ रहे हैं, अ, कहा जाता है कि इस इलेक्शन में चाहे कोई भी इलेक्शन हो, छात्र संघ के चुनाव में भी देखा जाता है और छात्रों से भी अक्सर कहते हैं कि जातीय समीकरण काम करता है। इस बार जातीय समीकरण कितना काम करेगा?
देखिए, विश्वविद्यालय में कहीं भी जाति का तो नाम ही नहीं आता है। यहाँ छात्र का चुनाव होता है, ना किसी पॉलिटिकल पार्टीज़ का होता है। जैसा कि हमारे साथ साथी ने कहा कि बहुत सारे संगठनों का इन्होंने नाम लिया, लेकिन इन्हें ये बता दें कि बैलेट पेपर पे किसी पार्टी का नाम नहीं रहता है, एक स्टूडेंट का नाम होता है। तो यहाँ पे ये छात्र संघ का जो चुनाव है, एग्जाम्पल होता है आगे वाले फ्यूचर के इलेक्शंस के लिए। अगर आपको जाना है छात्र चुनाव छात्र संघ के अलावा, तो पहले तो कि किसी संगठन का नाम नहीं रहता है, दूसरा यहाँ पे पर्सनल रिलेशन आप किसके बीच में है, अपनी बात कैसे रख पाते हैं, उस पर होता है ये चुनाव। तो गुजारिश है सभी भाइयों से और मेरे साथियों से कि इस चीज़ को ऐसे मत बोलें कि ये एक बहुत गंदा वर्ड है कि आप पार्टी को इसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं। कहाँ हमारे साथ कुछ किसी मंत्री या किसी नेता का साथ है? हम लोग यहाँ खुद टहल रहे हैं, चार लोग मिलकर टहल रहे हैं, अपने कैंपेनिंग कर रहे हैं, अपनी बातों को रख रहे हैं, क्लास क्लास घूम रहे हैं।
हाँ मैम, आपका जवाब तो शायद मिल गया।
देखिए, सबसे पहली चीज़ है, मीडिया में ही देख लीजिए, छात्र राजद के उम्मीदवार, अध्यक्ष पद के उम्मीदवार, छात्र जदयू के अध्यक्ष पद के उम्मीदवार, तो इससे ना आप डिनाई कर सकते हैं ना हम डिनाई कर सकते हैं कि पॉलिटिकल पार्टी से एफिलिएटेड ये स्टूडेंट विंग्स हैं, है ना। और जो फैसले लिए जाते हैं, बेशक मतलब इसमें मुझे नहीं लगता है कुछ भी कमेंट करने की ज़रूरत है। जो हमारे दर्शक हैं वो सीधा सीधी समझते हैं कि कौन किस पार्टी से बिलोंग करता है, और यही मतलब इतना समझाने की इसमें ज़रूरत नहीं है। और जहाँ तक बात जातीय समीकरण की है, तो ऊपर ऊपर से लोग बोल सकते हैं कोई जातीय समीकरण नहीं होता है। सीधे तौर पे ये आप भी पूरी तरह से जानते हैं, हम भी जानते हैं, हॉस्टल्स में, क्लासेस में किस तरीके से हर पार्टी जातीय समीकरण लगाती है, लेकिन इसी के खिलाफ हम लोग स्टूडेंट्स के बीच अपील कर रहे हैं बार बार कि धन बल, बाहुबल, क्षेत्रवाद, जातिवाद की राजनीति, सांप्रदायिकता की राजनीति के बरक्स स्टूडेंट्स को ऊपर उठ के एजेंडा पे वोट करना चाहिए। ये हम लोग की अपील है और स्टूडेंट्स हमारे साथ आए इस मुद्दे पे।
अच्छा, छात्र संघ के चुनाव में संगठन का होना ज़रूरी है। जैसे आप दिशा छात्र संगठन से हैं, आयुष सी आर जे डी से हैं, खैर तो आप इंडिपेंडेंट हैं। क्या संगठन का होना ज़रूरी है? जब बात छात्रों की हो रही है तो हम इंडिपेंडेंट या छात्रों का संगठन का होना तो सवाल ही नहीं बनता है। इस पे आप लोगों की क्या राय है?
सबसे पहले तो मैंने साथियों को कहूँगा कि ये आरोप लगाना बंद करें कि हमारे हॉस्टलों पे जो ये आरोप, खुला आरोप लगा रही हैं कि वहाँ जातिवाद होता है, तो मुझे बता दें, आप किसी भी स्टूडेंट से पूछ लें, क्या आपके हर जाति के लोग यहाँ खड़े हैं? क्या ऐसा है यहाँ पे? तो ये आरोप लगाना बेहद ही गलत है साथी, क्योंकि यहाँ छात्र संघ का चुनाव है, इसको आप गाली दे रही हैं, इसको आप सीधे तौर पे गाली दे रही हैं। और बात रही संगठन की, तो यहाँ आप भी के संगठन जुड़ी हैं, क्योंकि मान लेते हैं अगर आप जीत जाती हैं, आपकी आवाज़ उठाने के लिए कौन आएगा आपके साथ? तो आपके संगठन के ही लोग आएंगे, आपके साथ के लोग आएंगे, आपके स्टूडेंट आएंगे। क्योंकि हर जगह हम स्टूडेंट को लेके नहीं जाएंगे, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि अगर हम पे लाठी चार्ज हो तो हमारे भाइयों पे भी लगे। तो ये सीधी गाली देना बंद करें, हमारे हॉस्टलों को गाली देना बंद करें कि हमारे हॉस्टल के जो भाई हैं वो जात पात पे बिल्कुल विश्वास नहीं रखते हैं। धन्यवाद।
देखिए, बात हॉस्टल्स की नहीं है, बात है कि पार्टियाँ किस तरीके से हॉस्टल्स में, कॉलेजेस में, क्लासेस में छात्रों के बीच जातिवादी राजनीति करती है। पहली चीज़, हॉस्टल्स या कॉमन स्टूडेंट्स की बात नहीं है, पार्टियाँ इस चीज़ को वो करवाती हैं। दूसरी चीज़, यहाँ पर ये बात कर रहे हैं कि छात्र संघ को गाली नहीं, जी नहीं, बिल्कुल छात्र संघ और छात्र राजनीति को बर्बाद करने के लिए यही पार्टियाँ आज जिम्मेदार हैं कि आज छात्र संघ को एमपी एमएलए बनाने का ट्रेनिंग सेंटर बना दिया गया है। बल्कि इस पूरे मतलब प्रक्रिया में छात्रों की ज़रूरतें, उनके अधिकार, उनकी आकांक्षाएं सब किनारे कर दी जाती हैं और इसका जिम्मेदार छात्र संघ राजनीति नहीं बल्कि वो राजनीति है जो ये तमाम चुनावबाज पार्टियां कर रही हैं। इस कारण से मतलब आज राजनीति से भी कॉमन स्टूडेंट्स जो हैं वो कट रहे हैं, वो बच रहे हैं।
बहरहाल अगर दो कार्यकाल की बात करें तो वो लोग तो हमारे साथ नहीं हैं। Janbol News ने सबको इनवाइट किया था, लेकिन पता नहीं वो लोग क्यों नहीं आए हैं।
आएंगे ही कैसे, आएंगे ही कैसे?
रीज़न चाहे जो हो, अब इसका अंदाज़ा शायद नहीं लगाया जा सकता है। दूसरी अगर बात करें तो इस बार के चुनाव में लगभग कितने वोटों से आप जीतेंगे आयुष?
कम से कम पंद्रह सौ वोटों से हम जीतेंगे इस बार।
आप किन कितने वोटों से जीतेंगे?
देखिए, जिस तरह से प्यार मिल रहा है, समर्थन मिल रहा है, जिस तरह से हमारी बहनें खुलेआम वुमेन्स कॉलेज में और मगध महिला में नाम का प्रचार कर रही है, तो मुझे लगता है कि अनएक्सपेक्टेड है। लेकिन इतना तो है कि उन लोगों का जो प्यार और जो मेरा नाम उन लोगों के दिल में बस गया है कि अमित रंजन भैया को वोट करना है, तो मुझे लगता है कि जीत तो तभी सुनिश्चित हो गई है और बस रिजल्ट आना बाकी है। अब कितना से जीतेंगे ये आप भी देखिएगा और हम भी देखेंगे।
दावा तो सर सारे लोग ठोक रहे हैं कि हम भी जीतेंगे, हम भी जीतेंगे। बारह उम्मीदवार हैं अध्यक्ष पद के, जीतना एक ही को है, ये कितना संभव है?
देखिए, ये तो सच्चाई है ना, इसको आप छाट काट नहीं सकते। जीतेगा तो कोई एक ही, लेकिन जीत किसकी होती है यह हमारे यूनिवर्सिटी के भाई बहन जो हमारे मित्रगण हैं वो लोग डिसाइड करेंगे ना, तो वो लोग वोट करेंगे उसके बाद ही। लेकिन इतना तो फिक्स है कि जिस तरह से प्यार और समर्थन मिल रहा है, जिस तरह से आँख you know psychologically पता चल जाता है कि क्या जाने वाला और क्या माहौल है, सो डेफिनेटली उन लोगों का प्यार और समर्थन की वजह से हम जीतेंगे भी और रिजल्ट भी आप देखिएगा।
अच्छा, आप लोगों के जीतने के बाद विश्वविद्यालय में कौन कौन से बदलाव देखे जा सकते हैं? मैम अगर आपसे बात करें।
जी, पहली तो हम लोग यही बात कर रहे हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चरल जो भी दिक्कतें हैं वो सारी चीज़ें तभी लागू हो सकती हैं जब स्टूडेंट यूनियन का फंड ओपन हो। तो जो भी दिक्कतें हैं, जैसे आप देख लीजिए जिस प्रांगण में, जिस कॉलेज के प्रांगण में हम लोग हैं, नैक द्वारा उसको सी ग्रेड दिया गया। इसका साफ साफ कारण था, मतलब सबसे पहली चीज़ तो शिक्षकों की भर्ती नहीं है। बहुत मतलब ही आप देख लीजिए, नीतीश गवर्नमेंट ने 2007 में पहले बिहार विश्वविद्यालय आयोग होता था, अब उसको बीपीएससी के थ्रू उन लोगों ने टीचर्स के अलॉटमेंट की जो क्राइटेरिया शुरू किया, लेकिन उसके बाद भी बस पिछले साल कुछ पदों पे भर्ती हुई है। यही एक मुख्य कारण है कि मतलब सी ग्रेड मिल रहे हैं और ग्रेड सीधे नीचे जा रहे हैं। तो पहली चीज़ तो इस चीज़ पे हमारा संघर्ष होगा कि मतलब शिक्षकों की परमानेंट भर्ती की जाए। रिसर्च वर्क में भी जैसा हम बात कर रहे हैं, खुद जिस डिपार्टमेंट से साथी बिलोंग करते हैं उसी डिपार्टमेंट में पीएचडी के लिए वेकेंट सीट नहीं निकलती है क्योंकि वहाँ पे कोई परमानेंट टीचर नहीं है। तो ये मुख्य एक एजेंडा है और इसके लिए हम लोग संघर्ष करेंगे। पहली चीज़ वही जेंडर सेंसिटाइजेशन सेल को, एक सेल को एक्टिव किया जाए और दूसरा स्टूडेंट यूनियन के फंड को ओपन किया जाए, उसी से तय हो जाएगा यहाँ जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स हैं वो मतलब एक्शन में आएंगे।
आयुष
जी,
इस कौन कौन से बदलाव दिखे जा सकते हैं अगर आप अध्यक्ष बनते हैं तो?
सबसे पहले कि यहाँ पे जैसे हर 300 स्टूडेंट्स पे आठ गार्ड चाहिए होते हैं, तो ऐसे एक रेशियो लगाकर यहाँ पे कुल 313 गार्ड होने चाहिए और हर कॉलेज में होने चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे प्लेसमेंट सेल का जो बढ़ोतरी आप देखेंगे कि कैसे काम होगा, एजुकेशनल एक्सपोजर पे काम होगा, क्लास के इंफ्रास्ट्रक्चर पे काम होगा, क्लीन वॉशरूम्स मिलेंगे, हाइजीनिक वॉशरूम्स मिलेंगे। और उसके अलावा आपको जितने भी यहाँ पे स्पोर्ट्स खेलने वाले मेरे भाई हैं, जो टीम यहाँ पे खेलती है, लेकिन उनके पास आप देख रहे हैं यहाँ प्रॉपर कोर्ट नहीं है, बास्केटबॉल कोर्ट नहीं है, वॉलीबॉल कोर्ट नहीं है। प्रॉपर हर तरह से आपको यहाँ पे मैनेजमेंट मिलेगा। यहाँ पे जो बाहर के लोग आ जाते हैं इजीली विदाउट आईडी कार्ड भी, वो सब आपको प्रॉपर वे में आपको आईडी कार्ड के ही साथ आना होगा। आपको safety wise, placement wise, exposure wise हर तरह से आपको बदलाव दिखेगा।
अमित रंजन अगर अध्यक्ष बनते हैं तो कौन से बदलाव दिखे जाएंगे?
ये मेरा सिंपल सा बात है, ग्राउंड लेवल का हम सोचते हैं, हम ज़मीन से असल से जुड़े हुए लोग हैं और ज़मीन पे ही रह के बातें करना चाहते हैं। सबसे पहले तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी हम नहीं बनवाने वाले हैं, लेकिन हाँ, जो मूलभूत सुविधाएं हैं हमारी बहनों को, जो हमारे भाइयों को नीड है, शौचालय शुद्ध, एकदम बिल्कुल साफ सुथरा शौचालय, हर डिपार्टमेंट में आरओ वाटर, आपको प्लेसमेंट नहीं है तो प्लेसमेंट सेल का गठन होगा, टीचर्स की बहुत कमी है, टीचर्स होंगे, अपडेटेड बुक्स आएंगे लाइब्रेरीज में, अगर कहीं लाइब्रेरी है और लाइब्रेरियन नहीं है वहाँ लाइब्रेरियन की बहाली होगी, लेबोरेटरी में को मॉडिफाई किया जाएगा, जो आधुनिक, जितना आधुनिक से आधुनिक कर सकते हैं करेंगे, स्मार्ट क्लासेज की व्यवस्था होगी कि डायरेक्ट डीयू में अभी क्या चल रहा है, डायरेक्ट वीकली इंटरेक्शन होगा बच्चों का। इन तमाम चीज़ों पे हम काम करने वाले हैं। और जो सबसे पहले हम बता दें कि एक बात, जो मूलभूत सुविधाओं के लिए छात्र छात्राओं को शिकायत का मौका नहीं देंगे, बाकी चीज़ों पे भी हम वर्क करेंगे और मेरा पूरा प्लान तैयार है, बस छात्र चुन ले और उसके बाद फिर।
पटना विश्वविद्यालय को केंद्रीय विश्वविद्यालय बनाने की मांग लगातार दो वर्षों से जारी है। जो लोग मांग करते हैं वो फिलहाल हमारे इस डिबेट में नहीं आए हैं, रीज़न चाहे जो हो। क्या इस बार वो मांग, इस बार भी वो मांग उठ रही है, तो आप लोग इसकी कोशिश करेंगे?
देखिए, सेंट्रल विश्वविद्यालय का जो काम है वो हमारे स्टूडेंट यूनियन के हित में नहीं आता है, उनके क्राइटेरिया में नहीं आता कि हम लोग उस चीज़, ये बहुत एक बड़ी लेवल की चीज़ है और जो लोग इसको दो साल से उठा रहे हैं, इस साल भी वो यही बात उठा रहे हैं और उसके उनके सरकार में होने के बावजूद जो ग्रेड है वो और डिग्रेड होते जा रहा है। और वो आते कैसे? आप बार बार उनकी बात कर रहे हैं तो वो किसी भी डिबेट पे नहीं जा रहे हैं, क्योंकि वो क्या बोलेंगे ही आके। जो दोनों संगठन है जिनका कल पिछली बार रहा स्टूडेंट यूनियन, उससे पहले भी रहा, वो लोग बिल्कुल ही नहीं आ सकते क्योंकि वो जानते हैं कि उनके पास सेम ही मुद्दा हर साल रहता है और पता नहीं वो लोट कैसे मांग लेते हैं एक ही मुद्दे पे लोग। और सेंट्रल यूनिवर्सिटी बनाने का दर्जा जो बात है वो तो पहले हम अपने मेडिकल कॉलेज और एनआईटी को तो पहले विश्वविद्यालय के अंतर्गत ला लें, उसके बाद ही हम आगे की बात करें।
मैम, आप क्या कहना चाहेंगे इस मसले पर?
देखिए, एक सेंट्रल यूनिवर्सिटी का उदाहरण हमारे पास इलाहाबाद यूनिवर्सिटी भी है, उसकी भी हालत कुछ ऐसी ही है। तो हमें नहीं लगता है कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी अपने आप में बन जाने से सब चीज़ डेवलप हो जाएगी। पहली चीज़ है, हम लोग तो ये अपने आप में एक तरह से हम लोग मानते हैं गलत मांग है। किस रूप में? हम मानते हैं कि सबको समान शिक्षा मिलनी चाहिए। अब समान का मतलब ये नहीं है कि कुछ सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हों, कुछ स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हों, कुछ डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हों, उसके अकॉर्डिंग यूजीसी ग्रांट एलोकेट करती है। सेंट्रल यूनिवर्सिटी को ज़्यादा ग्रांट मिलता है, क्यों मिला जाए? अगर वैसे विश्वविद्यालय हैं जहाँ पे क्वालिटी एजुकेशन और एकदम जो है पढ़ाई जो है वो सभी विश्वविद्यालय में और सेम एलोकेशन फंड का होना चाहिए। क्या बिहार में रहने वाले छात्र क्या कम कैपेबिलिटी के हैं respective to Delhi university, Delhi में पढ़ने वाले छात्र या इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में पढ़ने वाले छात्र? तो सीधी बात है कि ये जो डिफरेंस है, सरकार खुद जो डिफरेंस करती है, हम उस डिफरेंस को नहीं मानते हैं, क्योंकि समान शिक्षा का हक सभी को है।
अमित रंजन क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, हमने पहले ही बोला कि दिल्ली यूनिवर्सिटी में अभी क्या चल रहा है। जैसे मान लीजिए आपका सब्जेक्ट है बीसीए, वोकेशनल के स्टूडेंट है, यहाँ पे जो लाइब्रेरी में बुक्स है नाइन्टीज़ की है, जो वोकेशनल के जितने भी डिपार्टमेंट है, एमबीए को देख लीजिए, तो अभी दिल्ली यूनिवर्सिटी में क्या चल रहा है, जेएनयू में क्या चल रहा है, कितना अपडेट हुआ, उन सारी चीज़ों को हम स्मार्ट क्लासेज के द्वारा, हम क्या बोले, वीक में एक दिन केवल सैटरडे को वो क्लासेज चलेगी और बच्चों का रिस्पांस भी बहुत अच्छा है। इन तमाम चीज़ों पे हम काम करने वाले हैं। क्योंकि आप लोग लास्ट दिन ही रखे हैं कैंपेनिंग के दिन, तो आप समझ सकते हैं थोड़ा सा समय की कमी है, बाकी जगह पे भी कैंपेनिंग करने जाना है तो माफ़ी चाहेंगे, अभी हम निकलना चाहेंगे सर।
अच्छा, हमारे माध्यम से आप विश्वविद्यालय के छात्रों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
सबसे पहले कि आप लोग सात तारीख को मतदान करने ज़रूर आएँ कि आपकी आवाज़ अगर आप चाहते हैं कोई बने तो आप अपना बहुमूल्य वोट आप अपने Candidate को दें जिसको आप चाहते हैं कि वो छात्र संघ का चुनाव जीते या अध्यक्ष पद हो या बाकी कोई भी पैनल हो। तो आप सभी से निवेदन है कि आप लोग प्लीज़ वोट करने आएँ सो that कि आपके जो उम्मीदवार हैं वो जीतने में आपकी सहयोग रहे, क्योंकि बूंद बूंद से ही घड़ा बनता है। धन्यवाद।
आप मैम?
देखिए, हम यही अपील करेंगे स्टूडेंट्स को, वोट तो ज़रूर करने आए, लेकिन जाति के नाम पे नहीं, क्षेत्र के नाम पे नहीं, पैसे के बल पे नहीं, बल्कि ये देख करके कि किसी भी Candidate का क्या एजेंडा है और वो Candidate, उसका ऑर्गेनाइजेशन, उसके विचारों को भी देख करके और कितने हद तक वो कैपेबल है जो एजेंडे वो रख रहा है उसको लागू करवाने में।
अमित रंजन जी।
सबसे पहले सभी को शुभकामनाएं कि आप लोग वोटिंग करने वाला है सात दिसंबर को, और जिस तरह से अध्यक्ष पे आप लोग प्यार दे रहे हैं, पूरा अमित रंजन अमित रंजन भैया बोल रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों से निवेदन है कि सात दिसंबर को वोट करने आइएगा और पाँच अटेंडेंस को भी बोल दिया गया है, वीसी सर भी आज शायद आज या कल पेपर में आ जाएगा। जितने भी छात्र वोटिंग करेंगे सबको पाँच अटेंडेंस भी मिलने वाला है, तो प्लीज़ वोट करने आइएगा, चाहे आप दानापुर से आते हो या कहीं से आते हो। दूसरी बात, जिस तरह से अध्यक्ष पे प्यार मिल रहा है उसी तरह बाकी भी चीज़ों पे देखना है कि क्या वह हमारे बीच का छात्र है या फिर हवा हवाई से आया है, या फिर वो क्या सच में वो मेरे लिए काम करने वाला है, कोई थर्ड पार्टी आपको आके बता रहा है कि इसको वोट करना है। तीसरी बात, जाति धर्म लिंग वर्ण से ऊपर उठ करके हमें सोचना है, क्योंकि हम पटना विश्वविद्यालय के छात्र हैं, बिहार का टॉप मोस्ट यूनिवर्सिटी है और इंडिया में भी इसका एक अलग महत्व है। सो प्लीज़ जाति धर्म लिंग वर्ण से ऊपर उठ करके जो हमारे लिए कैपेबल होगा, जो हमारे लिए बेस्ट होगा, उसको चुनना है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।
आपने यहाँ मौजूद बारह उम्मीदवारों में से तीन उम्मीदवार को चुना। अब फैसला आपको करना है कि बारह उम्मीदवारों में से किन्हें वोट करना है। जो भी हो, इस बार इस बार के चुनाव में मतदान ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।